PM modi के एक फोन कॉल के बाद nitish kumar सिर्फ राष्ट्रपति उम्मीदवार का समर्थन ही नहीं बल्कि अब प्रस्तावक बनने की भी ठान ली है। बता दें कि JDU जो है वो राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू का प्रस्तावक बनेगी। इसके अलावा जो पारस खेमे के पांच सांसद हैं वो भी प्रस्तावक बनेंगे और बिहार के दोनों डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी राष्ट्रपति के उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के प्रस्तावक बनेंगे। बता दें कि बिहार की सियासत में लगातार JDU के द्वारा बीजेपी पर हमले किए जा रहे थे, लेकिन उसके बाद महाराष्ट्र में ऑपरेशन लोटस चला, जिसके बाद pm modi ने सीधे तौर पर nitish kumar को कॉल किया और खुद सीएम नीतीश ने इस बात को सामने रखा मीडिया के सामने कि प्रधानमंत्री modi का कॉल आया था और इस बात की जानकारी JDU के द्वारा दी गई कि वो जो है राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के प्रस्तावक बनेंगे। पहले तो खबर ये चल रही थी कि nitish kumar का जो इतिहास रहा है, JDU का जो इतिहास रहा है, वो राष्ट्रपति के चुनाव में वो जिस गठबंधन में होते हैं उसके खिलाफ जाकर जो है राष्ट्रपति को चुनते हैं। उनका दो बार का जो पिछला चुनाव हुआ था वो यही बता रहा था, लेकिन उसके बाद अचानक जब द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया जाता है तो JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ये कहते हैं कि हम द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करेंगे। और अब pm modi के एक कॉल के बाद nitish kumar ने इस बात की जानकारी मीडिया को दी और अब JDU प्रस्तावक बनने को भी तैयार है। क्या ये कहानी, ये जो बातें कही जाती हैं कि बिना भय प्रीत ना हुई, यहाँ बिल्कुल सटीक बैठता है, क्योंकि महाराष्ट्र में आपको पता होगा क्या कुछ हो रहा है। जो उद्धव ठाकरे के अधिकतर विधायक हैं उनको बाकायदा एक होटल में वो नज़रबंद हो गए हैं और वहां पर उद्धव ठाकरे की जो का जो पद है वो जाने वाला है। तो इस बात से भी जोड़कर देखा जा रहा है, कई लोग ये भी कह रहे हैं कि महाराष्ट्र के बाद झारखंड में, क्योंकि आपको पता होगा कि द्रौपदी मुर्मू आदिवासी समाज से आती हैं और झारखंड में मुर्मू समाज की क्या भूमिका है, वो वहाँ की राज्यपाल भी रह चुकी हैं और वहाँ पर भी कांग्रेस और जेएमएम के रिश्ते बढ़िया नहीं है। तो ये कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र के बाद झारखंड और उसके बाद जब यहाँ राष्ट्रपति का चुनाव होगा तब बिहार में भी ऑपरेशन लोटस चलेगा। तो क्या वाकई में सीएम नीतीश को अब इस बात का डर लगने लगा है कि बिहार में बड़ा खेला हो सकता है? एक तरफ जहां बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष पे हमला किया जा रहा था, पागल बताया जा रहा था, लेकिन अब JDU में थोड़ी नरमी है। लेकिन आरएसएस के मुखपत्र ने भी क्या कुछ लिखा, सीधे nitish kumar के यूएसपी पर सवाल उठा दिया और ये कहा कि nitish kumar का शासनकाल जो है वो महाजंगल राज रहा है, क्योंकि गृह मंत्रालय जो है वो nitish kumar के पास जब से वो मुख्यमंत्री बने हैं तब से तब से है। इसके बाद अब जो है आज जब बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने यह कह दिया कि JDU अग्निवीर पर सवाल उठा रही है, लेकिन यहाँ बीए जो तीन साल में होना चाहिए वो छह साल का होता है, यानी बीजेपी अपने तेवर में नरमी नहीं बरत रही है, लेकिन JDU अब कहीं ना कहीं बैकफुट पर जाती हुई दिख रही है। और nitish kumar ने खुद इसकी जानकारी दी कि pm modi ने कॉल किया, तो क्या PM modi के एक फ़ोन कॉल के बाद nitish kumar जो है प्रस्तावक बन बैठे हैं और जिस विनम्रता के साथ ये बातें मीडिया के सामने रखी हैं, तो क्या अब कहीं ना कहीं श्री नीतीश को इस बात का डर सताने लगा है कि महाराष्ट्र के बाद हो सकता है राष्ट्रपति चुनाव के बाद बिहार की बारी न हो। हालांकि क्या कुछ होगा ये तो भविष्य गर्भ में है, राजनीति संभावना का खेल है, कुछ भी हो सकता है, इसलिए काफ़ी रोमांचकारी भी होता है। आप देख रहे हैं NBC24 में आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।